दोस्तों आज जाने वाले हम फर्स्ट राइड पे अपनी xpulse के साथ। तो ये रही हमारी xpulse bike. तो दोस्तों जो कि हमारा रूट है, ये रूट है हमारा फर्स्ट। तो आज हम देखेंगे इसका एक्सपीरियंस यानी कि इसकी एवरेज वगैरह क्या रहने वाली है और इसका एक्सपीरियंस कैसा रहने वाला है मेन हाईवे में और मेन मार्केट में। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी xpulse bike, यानी कि हम हो चुके हैं बिल्कुल रेडी दिल्ली जाने के लिए। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों बाइक हो चुकी है हमारी स्टार्ट, तो यहाँ से निकल चुके हैं हम।
दोस्तों हम हो चुके हैं रेडी इस बाइक को ले जाने के लिए दिल्ली की तरफ। तो दोस्तों मैं इसको चलाता था यहीं पे लोकल में, यानी कि 12 से 13 किलोमीटर के अंदर। तो इसमें मुझे काफ़ी ज़्यादा परेशानी देखने को मिल रही थी क्योंकि इसका हीटिंग हो रहा था ज़्यादा इंजन। तो फिर इसकी कराई है मैंने सर्विस और इसके बाद देखता हूँ मैं इसको long route पे ले जाकर, यानी कि 200 से 300 किलोमीटर के अंदर। दोस्तों मैंने एजेंसी में भी कई बार बोला है कि सर इसका इंजन काफ़ी ज़्यादा हीट करता है, लेकिन वो नहीं माने। वो बोलते हैं कि इसकी सेकंड सर्विस करवाओ और उसके बाद इसको ट्राई करो, यानी कि long route पे इसका इंजन आपका बिल्कुल भी हीट नहीं होगा। तो इसलिए मैं निकला इसको आज मेन हाईवे पे, यानी कि दिल्ली की तरफ। ठीक है दोस्तों, तो मैं आज आपको बताऊंगा पूरा एक्सपीरियंस अपनी बाइक का, यानी कि इसका इंजन हीट होता है दूसरी सर्विस पे या फिर नहीं होता है, और इसकी जो कि माइलेज है वो माइलेज क्या रहने वाली है। तो दोस्तों जो कि इसकी माइलेज थी, यानी कि पहले इसकी माइलेज थी वो करीब 35 से 36 किलोमीटर की। दोस्तों हमने लिया इसमें तेल डलवा, यानी कि 500 रुपये का। तो यहाँ पे देखिएगा हम इसकी एवरेज को, यानी कि ये कितनी एवरेज यहाँ पे देने वाली है। दोस्तों वैसे बाइक की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छी रही सेकंड सर्विस के बाद। जो कि इसकी हीटिंग की प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम अब इसमें 1% भी हमको देखने को नहीं मिली है। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इस पर राइड करी है ओनली 500 रुपये के तेल में, जो किसने टोटल चली है हमारी 500 में करीब 165 से 66 किलोमीटर के अंदर, जो कि आप इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। जो कि इसकी माइलेज निकली है वो निकली है 1 लीटर में करीब 33 किलोमीटर के आसपास। ठीक है दोस्तों, तो इसकी हीटिंग की प्रॉब्लम बिल्कुल भी आपको देखने को नहीं मिलती है सेकंड सर्विस के बाद।